स्वागत है आप सभी का प्रकास एकेडमी चैनल में आज हम लेकर आए हैं आप सभी लोगों के लिए सभी प्रतियोगी परिष्छाओं में बहुत ही महत्पूर्ड होने वाली है तो चलिए सुरू करते हैं पहला प्रस्न पहला प्रस्न है ग्यान पीठ पुरुसकार किस छेतर वालों को दिया जाता है तो इसका जो सही जवाब है वो साहित साहित के छेतर में ग्यान पीठ पुरुसकार दिया जाता है जो अगला प्रस्न है अरजुन पुरुसकार किस से सम्मंधित है तो इसका जो सही जवाब है वह है खेलकूद, खेलकूद से सम्मंधे छेतर में अरजुन पुरुसकार दिया जाता है अगला प्रस्ण है किस छेतर में आसाधारण योगदान के लिए सांती सुरूप भटनागर पुरुसकार दिया जाता है तो इसका जो सही जवाब है वो है विग्यान विग्यान के छेतर में आसाधारण योगदान के लिए सांती सुरूप भटनागर पुरुसकार दिया जाता है चलिए अगला प्रसन देखते हैं अगला प्रसन है ग्रैमी पुरुसकार किस छेतर में दिया जाता है तो इसका जो सही जवाब है वो है संगीत संगीत के छेतर में ग्रैमी पुरुसकार दिया जाता है चलिए अगला प्रस्ण देखते हैं दोस्तो अगला प्रस्ण है नार्मन बोर लोग पुरुसकार किस छेतर में दिया जाता है तो इसका जो सही जवाब है वो है क्रसी, क्रसी के छेतर में नार्मन बोरलोग पुरुसकार दिया जाता है चलिए अगला प्रिसन देखते हैं, अगला प्रिसन है राश्ट्री एकता पर बनी सर्वोत्तम फीचर फिल्म को किस पुरुसकार से सम्मानित किया जाता है तो इसका जो सही जवाब है वह है नरργिस दत पुरुसकार राष्ट्री एक्ता पर बनी सर्वोत्तम फीचर फिल्म को पुरुसकार से सम्मानित किया जता है चलिए अगला प्रसन देखते हैं रायमन मैकसे से पुरुसकार किस देश द्वारा प्रदान किया जता है तो इसका जो सही जवाब है Free Prince, फीली पिंस देश के द्वारा रैमन मैक्से से पुरुषकार प्रदान किया जाता है चलिए अगला प्रस्न देखते हैं, पुलितिजर पुरुषकार किस छेतर में प्रदान किया जाता है तो इसका जो सही जवाब है वो है पत्रकारिता पत्रकारिता के छेतर में पुलितिजर पुरुसकार दिया जाता है चलिए अगला प्रस्न देखते हैं कलिंग पुरुसकार दिया जाता है तो इसका जो सही जवाब है वो है बिग्यान को लोकप्रिय बनाने के लिए कलिंग पुरुसकार दिया जाता है चलिए अगला प्रसंद देखते हैं किन उपलब्धियों के लिए ग्लोबल पांसो पुरुसकार दिया जाता है तो इसका जो सही जवाब है वो है परियावरड प्रतिरच्छा के लिए जो परियावरड प्रतिरच्छा के लिए ग्लोबल 500 पुरुसकार प्रदान किया जाता है चलिए अगला पृष्ण देखते हैं धनवंतरी पुरुसकार किस छेतर में प्रदान किया जाता है तो इसका जो सही जवाब है वो है चिकित्सा छेतर में चिकित्सा छेतर में धनवंतरी पुरुसकार प्रदान किया जाता है चलिए अगला पृष्ण देखते हैं सरसोती सम्मान किस छेतर में प्रदान किया जाता है तो इसका जो सही जवाब है वो है साहित साहित के छेतर में सरसोती सम्मान दिया जाता है चलिए अगला अपने देखते हैं नोबिल पुरुसकार की स्थापना किस देश ने की थी तो इसका जो सही जवाब है वो है स्वेडन स्वेडन देश ने नोबल पुरुसकार की स्थापना की थी चलिए अगला प्रसन देखते हैं नोबल पुरुसकार किसकी इसमरत में दिये जाते हैं तो इसका जो सही जवाब है वो है अल्फरेड नोबल ये Alfred Nobel की इसमरत में Nobel पुरुशकार दिया जाता है चलिए अगला परस्न देखते हैं अगला परस्न है ग्यान पीठ पुरुशकार कब से प्रदान किया जाता है तो इसका जो सही जवाब है 666 से जो 1965 से ग्यान पीठ पुरुशकार Verein किया जा रहा है चलिए अगला प्रसंद देखते हैं खेल प्रसिचकों के लिए द्रोणा चार पुरुसकार किस वर्स इस्थापित किया गया तो इसका जो सही जवाब है वो है उन्नीस सो पचासी सवी 1985 इसवी में खेल प्रसिचकों के लिए द्रोणा चार पुरुसकार इस्थापित किया गया था चलिए अगला प्रशन देखते हैं नोबल पुरुसकार कब आरंभ किये गए तो इसका जो सही जवाब है वो है 1901 इसवी में 1901 इस्वी में नोबेल पुरुसकार आरंभ किये गये थे चलिए अगला प्रस्ण देखते हैं भारत रत्न और अनिराष्ट्री सम्मान का आरंभ कब हुआ तो इसका जो सही जवाब है वो है 1954 में 1954 इसवी में भारत रत्न और अनिराष्टी सम्मान का आरंभ हुआ था चलिए अगला प्रिशन देखते हैं सीवी रमन को किस वर्स नोबेल पुरुसकार मिला था तो इसका जो सही जवाब है वो है 1930 इसवी में 1930 स्वी में सीवी रमन को नोबल पुरुसकार मिला था चलिए अगला प्रस्ण देखते हैं अगला प्रस्ण है मैन बुकर पुरुसकार के लिए किन देशों के लेखकों पर विचार किया जाता है तो इसका जो सही जवाब है वो है राष्ट मंडल और आयरलैंस से अंग्रेजी के लेखक चलिए अगला प्रस्ण देखते हैं अर्थ सास्टर में नोबल पुरुसकार किसने इस्थापित किया था तो इसका जो सही जवाब है वो है स्वेडन का सेंटरल बैंक स्वेडन का सेंटरल बैंक जो है ये अर्थ सास्टर में नोबल पुरुसकार इस्थापित किया था चलिए अगला प्रस्ण देखते हैं ग्यान पीठ पुरुसकार प्राप्त करने वाली पहली महिला कौन थी तो इसका जो सही जवाब है वो है आसा पुरुडा देवी जो आसा पुरुडा देवी थी ये ज्यान पीठ पुरुसकार प्राप्त करने वाली पहली महिला थी चलिए अगला प्रस्ण देखते हैं अगला प्रस्ण है केके बिडला फाउंडेशन द्वारा 1902 में साहित के छेतर में उतकरष्ट योगदान के लिए किस सम्मान की स्थापना की गई तो इसका जो सही जवाब है वो है सरसुती सम्मान सरसुती सम्मान ये जो साहित के छेतर में उतकरष्ट योगदान के लिए इस्थापित किया गया था और ये है केके बिडला फाउंडेशन द्वारा 1992 में चलिए अगला प्रस्ण देखते हैं अगला प्रस्ण है व्यास सम्मान किस छेतर में दिया जाता है तो व्यास सम्मान जो है ये साहित के छेतर में प्रदान किया जाता है तो चलिए अगला प्रस्न देखते हैं तान सेन सम्मान किस राज सरकार ने सुरू किया है तो इसका जो सही जवाब है वो है मध्य प्रदेश मध्य प्रदेश सरकार ने तांसें सम्मान की सुरुवात की थी चलिए अगला प्रस्न देखते हैं दादा साहब फाल के पुरुसकार सर्व प्रथम किसे मिला तो इसका जो सही जवाब है वो है स्रीमती देविका रानी स्री मती देविका रानी को दादा साहब हाल के पुरुसकार सरवर्थम मिला था चलिए अगला प्रस्न देखते हैं मैग से से पुरुसकार से सम्मानित होने वाले पुरुसकार से पुरुसकार से सम्मानित किया गया था और ये प्रथम भारतीत है चलिए अगला प्रस्न देखते हैं अगला प्रस्न है रविंद्र नाट टैगोर को साहित के छेतर में किस वर्स नोबेल पुरुसकार दिया गया तो इसका जो सही जवाब है वो है 1913 इसवी में 1913 इसवी में रविंद्र नाट टैगोर को साहित के छेतर में नोबेल पुरुसकार प्रदान किया गया था चलिए अगला प्रस्न देखते हैं सीवी रमन को किस वर्स नोबेल पुरुसकार दिया गया तो जो 1930 इसवी में सीवी रमन को नोबेल पुरुसकार प्रदान किया गया था चैले अगला प्रश्म देखते हैं जो अमरति सेन को किस वर्स अर्थ सास्तर का नोबल पूरुसकार दिया गया था जो प्रोफेसर थे अम्रतिसेन जी इनको किस वर्स अर्थ सास्त्र का नोबल पुरुसकार दिया गया था तो इसका जो सही जवाब है वो 1998 इस्वी में 1998 इस्वी में प्रोफेसर अम्रतिसेन को अर्थ सास्त्र का नोबल पुरुसकार दिया गया था चलिए अगला प्रिशन देखते हैं सुब्रमान्यम चंदर सेखर को किस छेतर में नोबेल पुरुसकार मिला तो इसका जो सही जवाब है वो है भावतकी भावतकी के छेतर में नोबेल पुरुसकार दिया गया था सुब्रमान्यम चंदर सेखर जी को चलिए अगला प्रिशन देखते हैं अर्थ सास्तर के छेतर में नोबल पुरुसकार किस वर्स से प्रदान किया जा रहे हैं तो इसका जो सही जवाब है वो है 1979 इसवी से 1979 इसवी से अर्थ सास्तर के छेतर में नोबल पुरुसकार प्रदान किया जा रहा है चलिए अगला प्रसन देखते हैं ACI नोबल पुरुसकार के नाम से जाना जाता है तो इसका जो सही जवाब है वो रैमन मैकसे से पुरुसकार रैमन मैकसे से पुरुसकार को ACI Nobel पुरुसकार के नाम से भी जाना जाता है चलिए अगला प्रशन देखते हैं दादा साहब फाल के पुरुसकार प्रदान किया जाता है तो इसका जो सही जवाब है वो है सूचना एम प्रसारण मंत्राले भारत सरकार द्वारा इसका जो सही जवाब है दादा साहब फाल के पुरुसकार प्रदान किया जाता है चलिए अगला प्रशन देखते हैं अगला प्रशन है आसकर पुरुसकार प्रदान किया जाता है तो इसका जो सही जवाब है वो National Academy of Motion Picture Arts and Sciences द्वारा तो इसका जो सही जवाब है वो National Academy of Motion Picture Arts and Sciences द्वारा आसकर पुरुसकार प्रदान किया जाता है चलिए अगला प्रशन देखते हैं ग्यान पीठ पुरुसकार प्राप्त करने वाला प्रथम हिंदी लेखक कौन था तो इसका जो सही जवाब है वो है सुमित्रा नंदन पंथ सुमित्रा नंदन पंथ जी ग्यान पीठ पुरुसकार प्राप्त करने वाले प्रथम हिंदी लेखक थे चलिए अगला प्रशन देखते हैं सरस्वती सम्मान के प्रथम प्राप्त करता है इसका जो सही जवाब है वो है हरिबंस राय बच्चन हरिबंस राय बच्चन जी सरस्वती सम्मान के प्रथम प्राप्त करता थे चलिए अगला प्रशन देखते हैं भारत रत्न से बिभूसित प्रथम बिभूती है जो इसका सही जवाब है वो डाक्टर S. राधा कृष्णन जो डाक्टर S. राधा कृष्णन है ये भारत रत्न से बिभूसित होने वाले प्रथम बिभूती है चलिए अगला प्रशन देखते हैं अगला प्रशन है मरडो परांत भारत रत्न पुरुसकार से सरव प्रथम किसे सम्मानित किया गया था तो इसका जो सही जवाब है वो है लाल बहादूर सास्त्री लाल बहादूर सास्त्री जी को मरडो परांत भारत रत्न पुरुसकार से सरव प्रथम सम्मानित किया गया था चलिए अगला प्रशन देखते हैं भारत रत्न से बिभूसित प्रथम बिदेशी है इसका जो सही जवाब है वो खान अब्दुल गफार खान जो खान अब्दुल गफार खान थे ये भारत रतन से विभूसित होने वाले प्रथम विदेशी वक्ति थे दोस्तों यदि आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को जादा से जादा लाइक सस्क्राइब और सेयर करें धन्यवाद